Hello everyone, Welcome to the Academy I hope आप आप लोग सब अच्छे होंगे आज इस वीडियो में वनस्पतीफी ज्यान से सम्बंदित important question देखने वाले हैं जो बार बार एक्जाम में पूछा जाता है या बहुत सारे एक्जाम में पूछा गया है आप लोग बता दूँ आप लोग पर इच्छा हाल में जाने से पहले इस वीडियो को एक बार जरूर देख लिजिएगा नहीं आप लोग आके पस्ताएंगे कि इस वीडियो को देख लिए होते तो क्या पता आप लोग से एक या दो question अलड़ी बन गए होते ठीक है तो चलिए बिना देर के वीडियो को सुरूर करते हैं उससे पहले आप लोग चैनल पर पहली वावेजिट किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजिए कि क्यों जो भी latest आप लोग के इस जाम से related अपडेट आएगी या news आईगित आप लोग को अपडेट कर दी जाएगी साथ साथ एक बात और बता दो इसका PDF लेना चाते हैं तो आप लोग टेलिग्राम चैनल जोईन कर लेजिए का टेलिग्राम की लिंक आपको इसी वीडियो के description में प्रवाइट करवा दी गई साथ साथ कुछ सवाल जवाब हो इस्टाग्राम पर आप लोग पूछ सकते हैं इस्टाग्राम की लिंक भी आप लोग को मिल जाएगी पहला सवाल आप लोग के सामने चले देखते हैं ये वन लाइनर कोश्चन होंगे जो बहुत ही महतपूर है ठीक है आप लोग वीडियो को जरूर ध्यान से देखें बीच में इसकी मत कीजिए नहीं पस्ताएंगे मैं बार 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 वो लाओं आप लोग एक दिस्टाई में अच्छे नमब लाना चाते हैं ठीक है क्वालिफाई करना चाते है एक जाम तो आप लोग जरूर वीडियो को ध्यान से देखेंगा पहला कोश्चन आप लोग सामने है अब तक ग्यात पादवो के लगभग संख्या कितनी है अभी तब जितने भी पादव है यहने ग्यात है उनकी लगभग संख्या कितनी है आप लोग इजाम में एक कोश्चन नहीं पुछा जाएगा लेकिन आप लोग को जानकाय रखती है ब्यापम का कोई पता नहीं कौश्चन पूछ लिया जाए कभी-कभी ऐसे भी कोश्चन डाल दिया आते हैं जो आप लोग से बनने चाहिए कितनी है 34,3222 ठीक है आप लोग ध्यान दिया बहुत ही महतपूर कोश्चन है इसमें राइट एंसर होगा 3,43,225 ठीक है आप लोग ध्यान दिया बहुत ही महतपूर सवाल हो जाएगा आगला सवाल जो बहुत ही महतपूर है अवपंक क्या है अवपंक फफोदी को पांच जगत प्ददती वरिकण किसने जगतने में रखते हैं प्रोटिश्टा जगत में रखा जाता है अगला सवाल है आधोनिक भारती स्यवाल विज्ञान के पिता कौन है आधोनिक भारती सैवाल विज्ञान की पिता यह फादर आफ सैवाल किसे कहा जाता है प्रोफेसर यम ओपी आयंकर को जो है सैवाल का पिता कहा जाता है ठीक है अगला सवाल है एक कोसी तथा आवरण विहिन जनन अंग के प्रमुक लच्छड क्या होते हैं यह होते हैं थैलो फाइटा क्या होते हैं थैलो फाइटा आप ध्यान दिजेगा थ्वासा अगला सवाल है एक कोसी यूरो क्रियोटिक कौन यूरो क्रियोटिक और प्रकास संस्रेशन को किस जगत में रखते हैं इस्ता जगत में रखा था है आप लोग इसको भी ध्यान रखेगा ठीकर ही अगरः् Ashmağı, च्तौ लाजी में अध्यन किस के लिए किया जाती है यह जिसमें तो आप लोग ध्यान दिजेगा अवसदी प्रदान करने वाले पौधे के अध्यन को भेशच विज्ञान कहा जाता है ठीक है अगला सवाल है किस समू के पौधे में निसेचन के लिए जल आवस्चता होती है यह ब्रायो फाइटा के लिए इसके लिए ब्रायो फाइट्स के लिए ठीक है अगला सवाल है किस में भारत में हरित करांती के जनक के लिए पदम भिभूसर पुरुषकार से सम्वानित किया गया है एनि फादार आफ हरित करांती ठीक है डक्टर एम स्वामी नाथन को हरित करांती का जनक कहा जाता है आप लोग यह रखना है फेरे फेरे इपटन कोशन है यह बहुत बार पूचा जा चुका है अगला सवाल है केंद्रक के आधार पर किस में तुलना की गई है प्रोक्रियोटिक के आधार पर केंद्रक की तुलना क कि गई है ठीक है अग्या स्वाल होला कोषिखा भीति का अभाव किस में होता है लेकिन आप लोगu मैने चरूर कीजी घर अब बहुत इह महतुत अब कोचन सा प्रियोक्रीयोटिक होता है ये सरीरिक जवाड़ों जो होते हैं ये प्रियोक करियोटिक होते हैं क्रिप्टो गेम्स में क्या रखे गए हैं थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा और टेरिटो फाइडा ग्रूप जो हैं ये क्रिप्टो गेम्स में रखे गए हैं ठीक है अगला सवाला गुर्शोत्रों की संख्या के आधार पर पौधों का वर्जिकरण किसके अंतरगरत करते हैं कोस्की वर्ग की विंग के अंतरगर जो है विग्यान के अंतरगर गुर्शोत्रों की संख्या का वर्गरत किया जाता है अगला सवाला च्छ जगत पादिप में मोनेरा जगत को किन दो भागों में विभाजित किया आता है यूबेक्टिरिया और आर्विके बेक्टिरिया जो होता है इसके अधर जो है मोनेरा गुरूप को दो भागों में विभाजित किया गया आप लोग को ध्यान अपना है अगला सवाल जीव विज्ञान सब्द का प्रियोग सबसे पहले किस ने किया था लैमार्क और टेवेरियस के द्वारा सर्पथम जो है जीव विज्ञान सब्द का प्रियोग किया गया था जीव वन का भहुतिकी अधार किसको कहा गया है जीव इंपॉर्ट Stremen को कहा जाता है थेके अला सुवाले टर्यू फाइडा समो को किसकी उपस्थि किया जा सकता है संवहन उतक के कारण अलास वाला तने में लंबाई में व्रिधी कैसे होती है उतक सिर्षक और अंते व्रिष्टी बेभेज जोत्यक दोनों के विभाजन से इसमें थ्वासा हिंदी बहुती जादा है आप लोग मेने जरू कीजिएगा अलास थैलोफाइटा, ब्रावफाइटा, टेरिटोफाइटा को समुवी किस रूप में कहा जाता है क्रिप्टो ग्यम्स के रूप में कहा जाता है अला सवाल है पांच जगत वर्गेकरण किस ने दिया था यह पांच जगत में वर्गेकरण किसके दौरा किया गया था हीटिकर के दौरा किया था अला सवाल है पांच जगत वर्गेकरण में नीलो हरी सैवाल जिवाणू तथा अरकी बैक्टिरिया इन तीनों को किस जगत में रखा गया है यह मोनेरा गुरूप में रखा गया है ठीक है अगला सवाले पादप और जन्तु में मुख्य अंतर क्या होते हैं पोसड का पादप और जन्ती के मुख्य अंतर क्या होता है पोसड का मुख्य अंतर होता है पादप किसके लच्छड के कारण जन्तू से समानता रखते हैं दोनों दीन रात सौसन करते हैं यही एक मुख लच्छड है जो समाने लच्छड रखते हैं पादप अगला सवाल है पादप कोशिका के किस अनुपस्तिति के कारण जन्तू कोशिका से भीन होते हैं सेट्रोसम और तारक काय की कांड जो है यह दोनों अलग होते हैं ठीक है अलग कोशन पादब तता जंतु कोशिकाओं के प्रमुक अंतर क्या होता है पादब कोशिका में दरेड कोशिकाओं भित्ती होती है ठीक है आप लोग ध्यान दिजिएगा अलग कोशन जो होता है पादब प्रकास संसेल से क्रिया में क्या बनाते हैं एक कार्बोहाइडर बनाते हैं पादब जो होते हैं प्रकास संसेल से क्रिया में क्या बनाते हैं कार्बोहाइडर बनाते हैं पुस्पी पौधे का अध्धन की साखा में करते हैं यह फेनेरो ग्यंग्स के अध्रगत जो है पुस्पी अब घटक क्या होते हैं यह होते हैं कवक होते हैं ठीक है और बहुत क्यों सी उपहोगता में किसमें आते हैं एनी मेलिया में आते हैं आते हैं आप लोग ध्यांदी का बहुत ही महत्पूर्ट सवाल हो जाता है विजविहिन समBHANIPkami कौन साह होता है भिरवलसाह ने इस इचिवड आँफ पेलियो बोटनी कहाँ इस थी थे लगणाउ इस्तिति है अलोस वालव भारत के किस विज्ञान को पोसी में और कोसिका अनुवास के लिए पदम भीवूसर से सम्मानित किया गया है राहिच अनसर होगा अरुड कुमार को किया गया था अला सवाल है भारत के किस विज्ञानिक को भारती जिवास वनस्वती विज्ञान का जनक माना आता है प्रोपेसर बिरल साहनी को ठीक है प्रोपेसर बिरल साहनी इंस्टिरूट जो है लखनों में इसी थे आप लोग इसको भी आग किजिएगा भारत में ग्यों के काले किट र की जन्मा जाता कोन है डाकटर केरंगता अलाग कुछ भारत में हरित करांति किस दौर में आई थी u 1960 में आई थी भारत में व्राइफ हैटथ विग्ञान के जनक कौन थे ए essay प्रोफेसर आरयक काश्यब जो है प्रोफेसरी महिसी को आप लोग चाहे तो नोट डाउन भी करते जाए भूड अनुपस्तित किस में होता है सेवालों में होता है किसमें होता है सेवालों में होता है मिट्टी में अध्यन किसका कियाता है मिट्टी विज्ञान में ठीक है किसका अध्यन कियाता है भूड अनुपस्तित किसमें होत के नियमों का अध्यन कैसे करते हैं अनुवांसकी विज्ञान अनुवांसकियों में जो है वनसा गरती नियमों का अध्यन किया जाता है अगला कोश्चा ने वनस्पति विज्ञान की किस साकह के अंतगस विच्छों के आयू के अध्यन कियाता है द्रम काला क्रमड जो होता है उसकी अंतरगत वनस्वती विज्ञान के जो अंतरगत विच्छों का अध्यन कियाता है वनस्वती विज्ञान के किस साखा में अच्छी नसलो तथा अच्छे विज्ञों का अध्यन कियाता है पादप्रजनन विज्ञान के अंतरगत इस सब का अध्यन किया जाता है अगला च्वाला वनस्वती विग्यान की साखा में कोशिकाओं का सरचना का अध्यन करते हैं कोशिकाओं की सरचना का अध्यन कियाता है वनस्वती विग्यान की साखा में वनों की विकास का अध्यन कियाता है वन वर्धन में किया जाता है अगला सवाल है वनस्वती विग्यान की साका में सबजीयों प्रदान करने वाले पोद्यों का अध्यन करते हैं ओलरी कल्चल क्या बोलते हैं सबजीयों के अध्यन को जो है ओलरी कल्चल कहा जाता है वनस्वती विज्ञान की वह कौन सी साका जिसमें सजीव क्रियाउंत अता कार का अध्यन कियाता है कार की विज्ञान क्या बोलता है कार की विज्ञान बोलाता है अला स्वाल है वनस्वती विज्ञान की वह साका जिसमें मिठी का अध्यन कियाता है वनस्वती विज्ञान के पिता किसे कहा जाता है इस्टिफेन होल्स को ध्यान दिगा इस्टिफेन होल्स को जो है वनस्वती विज्ञान का पिता कहा जाता है वनस्वती विज्ञान में अध्धन किस के लिए करते हैं पादमों के संपूर अध्धन के लिए वनस्वती विज् विशाड़ों का अध्यान किसमें करते हैं वायरस विज्ञान विशाड़ों के विज्ञान में जो अध्यान किया जाता है सहवाल विज्ञान के अंतगरत किसका अध्यान करते हैं सहवालों का अध्यान कियाता है सोभा कारी पाधकों के संवर्धन और अधन को क्या करते हैं क्या जा चूकिक है अलगा सब्सक्राइब जाले यह कूषिंग usability करते हैं सुच में दर्थी पादव और जंतु के लिए यह अध्यन किया जाता है स्वछ में सवच जल में पाई जाने वाले पौध्य का अध्यन की साखा में करते हैं सरोवर विग्जान में करते हैं एक कोंचन आप लोग के लिये है, इसका एंसर आप लोग बता सकते हैं रितों चलिए बता देते हैं, ही टेकर का वर्गिकर वर क्न किस पर आधारित नहीं है, समवहन उतक और अफस्तिते पर आधारित नहीं है, तो यह रहे 65 questions जो आप लोग एक्जाम में पूछे आते हैं फटा फट की हैं वन लाइनर हैं आप लोग को action एक या दो बाद देख लिजे क्योंकि एक बार में आप लोग को बहुत ही कम नाम याद होंगे ठीक है यहाँ एक बार में याद हो जोंगे अच्छी बात है और आप जिस टॉपिक पर वीडियो ची आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं रिवीजन के लिए ठीक है चलिए विंते नेर्स वीडियो धन्वाल